प्यारे दर्शकगण, आज का कार्यक्रम हम इस तरह से शुरू करते हैं। मान लीजिए आपको एक सरोवर के सामने खड़ा कर दिया और आप प्यासे हैं और आपको बताया जाएगा कि जिंदगी भर पानी नहीं मिलने वाला है, बस आपको 30 मिनट के लिए जितना चाहे आप पानी ले ले, पानी पी लीजिए, तो आप कितने पानी लेंगे? आज का कार्यक्रम की परिस्थिति कुछ ऐसे ही है। दर्शन नामक कार्यक्रम में आप सभी का हम स्वागत करते हैं। आज हमारा सौभाग्य है कि भारत से आए हुए हैं Rushivar Kirit Bhai Ji Maharaj हमारे स्टूडियो में आए हैं। गुरु जी, आपका हम स्वागत करते हैं।
आपके दर्शकों को खूब खूब स्वागत और मेरा शुभ आशीष।
अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः।
शुभ आशीष।
हम सोच रहे हैं कि 30 मिनट का कार्यक्रम, आप आए हैं तो कितना ज्ञान हम ले सकते हैं आपसे। चलिए कोशिश करते हैं, शुरुआत तो कर ही लेते हैं। आप अनेक जगहों पर कथा बांचते हैं, आप रामायण के ऊपर बात करते हैं, राम जी के ऊपर, कृष्ण जी के ऊपर बात कर, हनुमान जी के ऊपर बात करते हैं, तो आपका काफ़ी अनुभव रहा है। हम शुरुआत करना चाहेंगे इससे, हमारा सनातन धर्म और मॉडर्निटी, क्योंकि कई लोग सोचे सनातन धर्म राम जी के बारे में सोचेंगे तो राम जी को वनवास मिलता, जंगल की संस्कृति है। कृष्ण के बारे में बात करेंगे तो वो तो उस जमाने की है, सतयुग उस जमाने की है, आज की मॉडर्निटी के साथ कैसे तालमेल रखेगा। तो सनातन धर्म और मॉडर्निटी के बीच में अंतर है या फिर एक समान है, या फिर मॉडर्निटी के साथ हम सनातन धर्म को जी सकते हैं?
रितेश जी, सर्वप्रथम तो आप सनातन वैदिक धर्म जो है उसके बारे में कुछ क्षण में समझ लीजिए। सनातन का सर्वप्रथम अर्थ तो होता है जिसका ना आदि है, न मध्य है और न कोई अंत होता है। धर्म की यदि कोई व्याख्या करने के लिए जाए तो धारयति इति धर्म, यानी प्रतिपल अपने जीवन में किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए उसी को कहते हैं धर्म, यानी साइंस ऑफ बिहेवियर। ठीक है, धर्म और रिलीजन से कोई संबंध नहीं है। रिलीजन एक अलग शब्द होता है, धर्म जो है वो प्रतिपल व्यवहार। तो जो आप मॉडर्निटी की बात कर रहे हैं, मॉडर्निटी मतलब समय का एक जल की तरह प्रवाह बहना। ठीक है, मैं एक आपको सीधा एक मिसाल देता हूँ, दृष्टांत, कि एक आइंस्टाइन ने एक फॉर्मूला दे दिया E equals M C squared.
अब उन्होंने तो पिछली सदी में दिया, ठीक है, क्या ये फॉर्मूला आज से पाँच हज़ार साल के बाद पुराना हो जाएगा क्या?
नहीं।
नहीं होगा, क्योंकि वो सिद्धांत है। सिद्धांत जो है ना एवरग्रीन होता है, हर समय के लिए लागू पड़ेगा। तो जो भगवान ने, कृष्ण ने गीता में जो कहा है वो कोई समय से बंधे हुई बात नहीं है। वो रूल्स रेगुलेशन सिद्धांत तो है जो उसने कहा है कि इंसान को क्या-क्या करना चाहिए, इरेलीवेंट ऑफ टाइम, इससे कोई मतलब नहीं है, चाहे मॉडर्निटी हो या नहीं हो। आप वनवास की मिसाल दिया कि राम को वनवास मिला, बराबर नहीं। वनवास क्या है? वनवास का अर्थ ये नहीं कि कोई जंगल में घूम रहा है। वनवास का अर्थ हुआ है कि अभी-अभी उसका शादी हुआ है, ब्याह हुआ है, तो पति पत्नी के बीच में जो एक संबंध होना चाहिए वो खरा संबंध तो एकांत में आपकी परीक्षा होगी, वन में तो कोई होता ही नहीं है। तो पति पत्नी का मिलन जो हुआ है वो भोग के लिए नहीं हुआ है, योग के लिए हुआ है, राइट? क्योंकि आप भोग, भोग माने, अ, सेल्फ इंडल्जेंस, और सिद्धांत तो ये है भोगे रोग भयम। The more you self indulge, the more आपके शरीर के अंदर रोग होगा, आपकी उम्र कम हो जाएगी। तो वनवास का अर्थ हुआ है संयम, नियम, कंट्रोलिंग योरसेल्फ, और वो जवानी में ही होता। खरी परीक्षा तो जब आप जवान होते तब, बुढ़ापे में तो आपका शरीर भी साथ नहीं देगा। तो आप जो कहानियां हैं उसको एक साइड में कर दिए और एसोटोरिक जो मतलब होते हैं आप उसी को उठा लोगे तो सनातन वैदिक धर्म अतीत काल में, वर्तमान में और भविष्य में हमेशा के लिए एवरग्रीन ही एवरग्रीन रहेगा। क्यों? क्योंकि ये जीवन जीने की कला आपको बता रही है।
बहुत ही सुंदर है। Rushivar Kirit Bhai Ji Maharaj के बारे में दो शब्द मैं कहना चाहूँगा। आपका जन्म हुआ है 21 जुलाई 1960 को गुजरात भारत में, और आप पले बड़े, जैसे आपने कहा कि 8 साल से आप लंदन में थे, वहाँ पे पले बड़े और आपने चार्टर्ड अकाउंटेंट के कोर्स वहाँ पे किया।
हम्म।
आप सीए है बाय प्रोफेशन।
जी।
गुरुजी क्षमा कीजिए, मैं एक प्रश्न पूछ लूँ।
अवश्य।
सीए का जीवन छोड़कर कैसे आप इस जीवन में आ गए हैं? खा, अच्छा खासा जीवन आप जी सकते थे, इस बड़ी गाड़ी, बड़ा घर, मकान, सब कुछ, तो इस दुनिया में कैसे?
जी। देखो, वो अंग्रेजी में कहावत है कि for, for every one question asked like that, if I had one dollar for it, I would be a millionaire. क्योंकि ये सवाल मेरे को हर जगह पर पूछा गया। देखो, जो जीवन मैं जी रहा था, मतलब मेरी ट्वेंटीज़ में, वो मेरी मर्जी से जी रहा था, जाके सब लोग जीते हैं, लेकिन मैं मेरी इच्छा से इस आध्यात्मिक क्षेत्र में नहीं आया हूँ। मुझे मेरी ज़िंदगी में कुछ हुआ है और उन्हीं ने मेरे को यहाँ भेजा है, और इसी की वजह से एक समझ लो एक नौकरी बदल गई। अकाउंटेंसी में मैं कुछ कुछ हिसाब किताब रखता था, ठीक है, और अब जो नौकरी मिली है वो लोगों की आत्मा का हिसाब किताब में रखता हूँ, बस फ़र्क ही इतना ही है। अकाउंटेंट तो आज भी मैं हूँ, लेकिन मेरी किताब बदल गई है बस, और कुछ नहीं हुआ बस।
हम्म। सिलेबस बदल गया।
और ये फिर भी ये कोई मेरी इच्छा से कि भाई चलो मुझे ये करना है, क्योंकि ये मेरे लिए व्यवसाय नहीं है, व्यसन है।
हम्म। Okay.
This is not a business और ना तो मेरी नौकरी है, ये एक मस्ती है बस, जो परमात्मा ने भेजा गया है कि तुम्हें ये सेवा करनी है तो सेवा के रूप में है और प्रसन्नता है। आध्यात्म का तो अर्थ ही यही है कि आप जहाँ हो, जैसे हो, जब तक हो, जिस किसी भी अवस्था में हो, फिर भी अपने आप को, मन को संतुष्ट रखना और आपकी बैलेंस जो है वो बिगड़े नहीं, चाहे किसी भी क्षेत्र में हो। यही आपका सनातन धर्म आपको सिखाएगा।
बहुत ही सुंदर। हमारे धर्म स- सिखाते हैं हमको कि हमारे जीवन में चार पुरुषार्थ होते हैं, धर्म, अर्थ का काम, मोक्ष। हमारा कर्तव्य है चारों का पालन करना। लेकिन आपकी कथा को सुनकर आप हमेशा एक बात बताते हैं कि जीवन मिला है, स्वभाव को सुधारो, मुक्ति की प्राप्ति कर लो। इसके बारे में और थोड़ा सा खुलासा दीजिएगा।
देखो, ये चर्चा बहुत पुरानी है और मेरे ख्याल से चाहे कोई भी संस्कृति हो, चाहे पाश्चात्य संस्कृति हो, चाइनीज़ की हो, अफ्रीकन की हो, सवाल तो ये आता ही है कि मैं इस धरती पर मनुष्य शरीर में क्यों आया हूँ, वाई, फॉर what reason, बराबर ना। और थियोसॉफिक के हिसाब से लोगों ने अपने अपने जवाब दिए हैं। सनातन में ये विचार है कि जन्म और मरण दोनों दुखदाई है, तो इससे छुटकारा हो जाना चाहिए, बराबर ना। क्योंकि शरीर जो है, शरीर जो है उसको कहा कि व्याधि मंदिरम, व्याधि माने रोग, शरीर रोग का घर है। तो ये पीड़ा से किस प्रकार से छुटकारा पाया जाए, इसीलिए उसको कहते हैं मुक्ति, चाहे मोक्ष। बट हर एक लोगों को मुक्ति नहीं चाहिए, किसी को वापस भी आना है, दे एंजॉय द लाइफ, और वो भी चाहते हैं कि मैं पिज़्ज़ा और बर्गर खाता रहूं। तो इट्स नॉट अ स्टैंडर्ड जवाब मैं नहीं दे सकता हूं कि इसी की चीज़ है। हर एक आदमी को, हर एक जीव को मुक्ति नहीं मिलती, क्योंकि मुक्ति का साधन है सा विद्या या विमुक्त है। तो जो मुक्ति न मिले तो आई थिंक फिजिक्स भी कहती है कि you can not destroy energy. तो आत्मा और आपकी प्रकृति, ये दोनों एनर्जी हैं, you can only modify them, बदल सकते हो, डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हो। तो शरीर जब शांत हो जाए तो प्राण और प्रकृति, ये दोनों चीज़ एनर्जी जो है वो आप कहीं भी दूसरे शरीर में जाओगे साथ में होगा। तो जो मुक्ति उसको नहीं मिल रही है तो उसको मॉडिफाई कर कर उसको अनुकूल यानी सुधारो, ताकि आप जहां भी जाओ आप सुखी शांति से रह सके। ध्यान देना, we are not disturbed by the events, but we are disturbed by how we perceive the events. और परसीवनेस होता है कहाँ? आपके स्वभाव में, आपके मन में होता है। तो मन को सुधार लिया तो चाहे लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो भी इसमें कहीं ना कहीं आपको अच्छा मिल जाएगा। और नहीं तो आदमी एयर कंडीशन में बैठा है, खूब खाना पीना है, पर वहाँ भी दुखी हो जाएगा।
इसीलिए कह रहे हैं कि जो मुक्ति ना मिले तो कम से कम अपने स्वभाव जो है उसको बदलाओ, क्योंकि आप कहीं भी जाओगे वो आपका पीछा करेगा। It will be with you forever, eternity, इसका अंत नहीं है। तो एक मौका है, या मुक्ति या स्वभाव सुधारो।
बहुत ही सुंदर। और स्वभाव को सुधारेंगे तो वाकई हमारा प- अ, पर्यावरण जो है वो सुधर जाएगा, परिवार सुधर, समाज और देश सुधर जाएगा।
बिल्कुल।
बहुत ही सुंदर। आपकी ही कथा का एक कथन हम लेंगे एक बार फिर से। आपने एक बार कहा था कि भक्ति से भगवान की प्राप्ति, ज्ञान से मोक्ष की प्राप्ति। अब हम भक्ति करें कि ज्ञान की प्राप्ति करें, ये उलझ गई है बीच में।
देखो, सनातन वैदिक धर्म की विशिष्टता ही यही है कि यहाँ आपको चॉइसेस मिलता है और विचारधारा वो है, बस यही है, देर इज नो अल्टरनेटिव। लेकिन शास्त्र कहते तुंडे तुंडे मतिर्भिन्ना, जितने भी माइंड है इतना ओपिनियंस होगा, ठीक है। और सबको बैंगन प्यारा नहीं है, सबको आलू नहीं चाहिए, कोई भिंडी भी खाएगा, कोई करेला खाएगा। तो हमारे ऋषियों ने ये व्यवस्था करी है कि भाई आपको ये प्राप्त करना हो तो ये मार्ग पर चलो, आपको ये चाहिए तो इसी के ऊपर चलो। ये चॉइसेस जो सनातन धर्म में है ना, वो आपको कहीं नहीं मिलेगी और इसी के कारण से ही उसको सर्वश्रेष्ठ माना गया है। तो चाहे आप, अ, अ, संसार में कुछ उपलब्धि करना चाहते हो सर्वश्रेष्ठ में, आपने कहा कि भक्ति से भगवान मिलता है, ज्ञान से मुक्ति मिलता है। अब जिसको मुक्ति नहीं चाहिए उसको भगवान चाहिए, और जिसको भगवान चाहिए उसको मुक्ति नहीं चाहिए, बराबर ना। इसका अर्थ ये नहीं है कि भगवान मिल गए तो मुक्ति नहीं मिलेगी। अगेन, जो इंसान जो भी करता है अंदर एक सूक्ष्म वासना है, यानी सटल डिजायर। सूक्ष्म वासना का अर्थ होता है सटल डिजायर सबके अंदर होता है, और उस सटल डिजायर की ओर से ही उनका हर एक क्रिया का निर्णय, डिसीजन इसी पर लिया जाता है, बराबर ना। तो कोई भक्ति करेगा, कोई ऊपर चला गया तो बोले भाई मुझे मुक्ति चाहिए। अगेन पर्सनल चॉइस है, आपकी सूक्ष्म वासना ऊपर आधारित है ये।
प्रभु जी, आप आए हैं मॉरिशस में, मॉरिशस के इतिहास के बारे में ज़रूर आपको मौका मिला होगा जानने के लिए। मॉरिशस जैसे कहते हैं कि राम का एक दूसरा देश है।
हम्म,
कोने कोने में, मंदिर मंदिर में रामायण पाठ होता है, रामायण सत्संग होता है। यहाँ की महाशिवरात्रि जो है, पर्व जो है, बहुत ही देखने लायक होते हैं।
हम्म,
आज भी अनेक नौजवान जो है कंधे पर कांवर ले, हर महीना कंधे पर कांवर लेकर मासिक शिवरात्रि के अवसर पर ये लोग चल के गंगा तालाब जाते हैं।
हम्म।
एक तरफ तो राम भक्ति की एक लहर, दूसरी तरफ शिव की एक लहर, बहुत ही सुंदर। कई नौजवान सोचते हैं कि मैं किसको अपनाऊं, राम जी को अपनाऊं कि शिव जी को अपनाऊं कि कृष्ण की जी को अपनाऊं, ये दुविधा में पड़ जाते हैं, तो कृपया मार्गदर्शन।
कोई दु-, कोई दुविधा नहीं। अथर्व वेद, जो कि वेद हमारा फाउंडेशन रूट्स है, वेदोखिलो धर्ममूलम, तमाम विचारधाराओं का मूल वेद है। वेद में नहीं है तो कहीं नहीं है, वेद में है तो अन्यत्र होगा। तो वेद में जिस ब्रह्म की, जिसको आप भगवान कहो, ईश्वर को, जो भी कहो, इसमें अथर्ववेद में साफ बताया है एको ब्रह्म द्वितीय नास्ति, और वो निर्गुण निराकार चैतन्य अभिन्न नित्य शुद्ध तत्व है, जिसका ना रूप है, ना रस है, ना गंध है, ना आकार है, ठीक है, यानी फॉर्मलेस। तो आप उसको एक पानी के रूप में देखो, पानी का ना रूप है, ना रस है, ना गंध है, ना आकार है, कुछ नहीं है, इट इज़ फ्लूइड, ठीक है। तो उस फ्लूइड को आप कोई भी पात्र में, शेप वाला पात्र में पानी रख कर रेफ्रिजरेटर में रख दोगे तो कुछ घंटों के बाद वो आइस बन जाएगी, और वो आइस का आकार जो है ना, वो जिस पात्र में आपने रखा था वही हो जाएगा। कटोरी होगी तो कटोरी गोल होगी, ग्लास लंबा होगा तो लंबा बर्फ हो जाएगा, स्क्वायर होगा, क्यूब्स होगा तो क्यूब्स बन जाएगा। पानी का तो कोई आकार नहीं है ना, बाकी वो आकार ले लेता है जिस पात्र में आपने रखा है। तो ब्रह्म जो है, भगवान जो है, उसका तो रूप रस गंध कुछ नहीं है। आपका मानस रूपी जो कंटेनर है, चाहे वो कंटेनर कृष्ण का है, चाहे वो राम का है, चाहे वो शिव का है, इसमें ब्रह्म तत्व आपने रखा, वही रूप उसने धारण किया है। लेकिन अंतत्वगत्वा ये सब के सब जब ये आइस मेल्ट हो जाती है तो क्या होगा? पानी ही पानी है। तो इसमें कोई फर्क नहीं है। पर्सनल चॉइस, देखो ये फिर से मैं आपको कह रहा हूँ कि हमारे ऋषि ने चॉइस दिया, आपको शिव पसंद है तो शिव, राम हो तो राम, गणपति तो गणपति, हनुमान जी तो हनुमान जी, कृष्ण तो कृष्ण, दुर्गा तो दुर्गा। बाकी अंतो तो गत्वा ये सारी नदियां जो हैं पानी की समुद्र में ही समाई जाती है। तो ये जो कई लोग कहते हैं ना कि we have so many gods, वो बिल्कुल गलत है। हमारे एको ब्रह्म द्वितीय नास्ति, ये कभी मत भूलना आप। बाकी एक व्यवस्था के खातिर वो अनेक अनेक रूप धारण करते हैं, बस ये चीज़ किसी को समझ में, विधर्मियों को नहीं समझ में आती है। हमारे बच्चे भी कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूज मत होना, आपको जो पसंद है वो उनके लिए वो तैयार है।
आज के आधुनिक युग में हम जीते हैं, टेक्नोलॉजी का ज़माना है, मतलब सोशल मीडिया का ज़माना है। तो एक बार फिर से आपने एक बात, एक कथन, बहुत ही सुंदर कथन आपने कहा था कि जब से भगवान टीवी पर आए हैं, लोगों ने पुस्तक ग्रंथ खोलना छोड़ दिया है। क्या हम भगवान को देखकर सीख नहीं सकते हैं, तृप्त नहीं हो सकते हैं, ग्रंथ ही खोलना है? क्यों, इसमें क्या है और वहाँ पे क्या नहीं है?
देखो, कलयुग का मानव के बारे में शास्त्र ने कहा मंदाहा सुमंदमतयो मंदभाग्या ह्युपद्रुता। मंद माने आलसी, फिजिकली आलसी, मेंटली लथार्जिक, और उनको मुफ्त में कोई चीज़ मिल जाए या कोई बिना मेहनत मिल जाए तो वो राजी है। टेलीविज़न में आ गया तो उसको माला नहीं करनी है, बराबर। सोशल मीडिया में कोई चित्र आ गया तो उसको तप नहीं करना है, व्रत नहीं करना है। बट एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए, चाहे आध्यात्म हो चाहे संसार हो, इस जगत में, इस दुनिया में बिना मेहनत आप कोई भी चीज़ हासिल नहीं कर पाओगे।
तो यहाँ भी मेहनत करनी पड़ेगी। रुपया कमाना हो तो रात दिन करते हो ना, बिना पागल बने पैसा तो नहीं मिलता ना, तो बिना पागल बने परमात्मा भी नहीं मिलेगा। फॉर्मूला तो वही भी वही लगेगी ना। तो आज का कलयुग का मानव मंदाहा सुमंदमतयो मंद भाग्य ह्युपद्रुता, भाग्य भी मंद है उसका, देख लो, बोले भाग्य भी एकदम आलसी है। तो उपनिषद तो कहती है कि तस्माद उत्तिष्ठत, गीता का है, और चरण वही मधुविंदती, तुम खड़े होकर चलो, मेहनत करो तो मधु, मधु माने शहद, you will find, तो आप मंजिल तक पहुंचोगे। बैठे रहोगे तो कुछ नहीं मिलेगा मेरे भाई, जितनी मेहनत करोगे इतना प्राप्ति होगी।
बहुत ही सुंदर है। दर्शकों को बताना चाहेंगे कि जैसे गुरुजी ने कहा कि आप हाँ टीवी देख रहे हैं, ठीक है, देख लीजिए, भगवान को देख रहे हैं टीवी पर, ठीक है, लेकिन ग्रंथ खोलना मत भूलिएगा। कई लोग ऐसे होते हैं जो ग्रंथ खरीद कर अपने देवकुल, अपने जहाँ पे पूजा करते हैं, रख देते हैं, लाल कपड़े से लपेट लेते हैं और उनकी पूजा करते हैं। करना चाहिए, लेकिन कभी समय मिले तो खोल देना, खासतौर पे रामनवमी, दुर्गा नवमी के अवसर पर खोल देना, पढ़ लेना, बच्चों को सिखा देना, इससे हमारे जीवन का उद्धार हो जाएगा। गुरुजी, एक और प्रश्न, आपने कहा कि सनातन वैदिक धर्म जो है, तो धर्म रिलीजन नहीं है, तो क्या should we be धार्मिक और स्पिरिचुअल? हम धार्मिक हो, होए या फिर अध्यात्म होए?
अच्छा अच्छा, पहले आप स-, समझ लीजिए कि धर्म और स्पिरिचुअलिटी क्या है। धर्म जो है वो अधिकतम कर्मकांड है, यानी फिजिकल, अ, एक्टिविटी। तो कर्मकांड में तो पवित्रो पवित्रो वा वहाँ से शुरू हो जाता है, फिर हाथ से करना है, पंचोपचार पूजा करनी, इत्यादि इत्यादि इत्यादि। और ये द-, जो होता है वो सामूहिक है, वो समूह का कल्याण करता है। जैसे इज़म्स में आप प्रवेश करोगे, Sikhism, Buddhism, Christianism, ism, ism जहाँ आता है वहाँ मास का काम है। और स्पिरिचुअलिटी जो है, जिसको हम आध्यात्म कहते हैं, वो केवल स्व और आत्मा कल्याण के लिए है। दोनों अलग-अलग चीज़ होती है, ये भूलना मत। इज़म्स जो हैं, धर्म जो हैं, वो मैसेज के लिए है। आपने कहा ना कि बहुत सारे जवान कावड़े लेकर गंगा तालाब तक जा रहे, वो इज़म है, वो धर्म है, ठीक है। लेकिन जब कोई अकेला बैठकर अपना मेडिटेशन में नमः शिवाय नमः शिवाय कर रहा है, वो आध्यात्म है, वो अकेला है, वो अकेला अपना कल्याण कर पाएगा। और उनके लिए वो धर्म का कानून जो है कर्मकांड का, वो रूल्स एंड रेगुलेशन वहाँ काम नहीं करेगा। उनका भी अलग कैलकुलेशन है, इनका भी अलग कैलकुलेशन है। तो मैं तो कहूँ कि व्यक्ति को ज़्यादातर आध्यात्म स्पिरिचुअलिटी में होना चाहिए और थोड़ा बहुत धर्म में भी करना चाहिए, बट प्रायोरिटी जो है आप आध्यात्म को दो। अंततोगत्वा आत्मा का कल्याण करना है, दुनिया का कल्याण करने आप नहीं आए हो। You are not responsible for the masses, you are responsible for yourself.
यानी कि दोनों की ज़रूरत है, लेकिन आध्यात्म ज़्यादा।
बहुत की जरूरत है, इसको ज़्यादा प्रायोरिटी उसको दो।
जी, प्राथमिकता।
ये बात बात पे आप श्लोक बोल रहे हैं, मंत्र बोल रहे हैं संस्कृत से, तो एक व्यक्ति मान लीजिए हिंदू है, सोच रहा है कि अभी मैं थोड़े से अपने आ, सनातन वैदिक धर्म के बारे में पढ़ लूँ, उसको भाषा नहीं आती, तो क्या बिना संस्कृत जाने, बिना हिंदी जाने वह अपने ग्रंथ को पढ़ सकता है?
जी। देखो, आ, मैं थोड़ा आ, पुराने ख्यालत वाला थोड़ा सा हूँ और परंपरा में मानता हूँ, वंदे गुरु परंपरा। आध्यात्म में बिना गुरु कोई भी आगे बढ़ नहीं सकता। बहुत लोग कहते हैं कि भाई हमने हनुमान जी को गुरु बना दिया, <clears throat> श्री कृष्ण को गुरु बना, अच्छी बात है, लेकिन वो आपके सामने देखो गुरु का काम क्या है, बोले समयम भ्रांति भंजनम। जो शिष्य के मन के अंदर विचारों आते हैं, सवालों आते हैं, डाउट्स आते हैं, उसका डिस्पेल कोई मूर्ति तो नहीं करेगी ना। आपको प्रत्यक्ष कोई व्यक्ति चाहिए जो वो काम करेगा। तो इस मार्ग में पहले तो गुरु चाहिए, वो आपको बताएगा कि या तो आप भाषा पहले सीखिए, नहीं तो ऐसे ऐसे आपको सूत्र देगा, क्योंकि पूरा सागर कोई नहीं पी सकता भाई। आप एक दो कटोरा लेकर पानी पी लीजिए, तो शायद गुरु इतना ही देगा कि भाई रामायण में ये हैं, भागवत में ये हैं, उपनिषद में ये हैं, आप इतना करो, ठीक है। पूरा का पूरा करने के लिए जाओ तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी आपकी। बट मेरा यहाँ एक बात है कि जीवन में सदगुरु की आवश्यकता बहुत ज़रूर है, इसके बगैर जीव का कल्याण संभव नहीं है। गुरु बिनु होई की ज्ञान, ज्ञान की होई विराग बिनु, गाव ही वेद पुराण सुख ही लही हरि भक्ति बिनु। ये तो शास्त्र बोलता है बोला, तो वहां से शुरू करो, वो आपको गाइड करेगा।
ऐसा लग रहा है कार्यक्रम के जरिए हम उपनिषद मतलब उपनिषद गुरु के सामने, गुरु के समक्ष बैठकर ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं।
नारायण नारायण
आपने कहा कि सदगुरु, तो आज का मतलब सम्मान है सभी गुरुओं के प्रति, लेकिन आजकल हम देखते हैं बहुत सारे गुरु हैं, लेकिन किसको लक्षण क्या देखें कि मान ले कि ये सदगुरु है?
जी। देखो, हमारे में भी प्रोटोकॉल्स होती हैं, कानून होते हैं। पहली बात तो मैं एक मिसाल आपको देता हूं कि जैसे कोई आप डॉक्टर के पास ट्रीटमेंट के लिए जाओ तो आपको भरोसा होता होगा नहीं कि वो एमबीबीएस तो कम से कम हुआ होगा, इससे पहले तो ऑपरेशन नहीं करेगा ना। ऐसे वैसे कोई क्वैक डॉक्टर के पास तो आप नहीं जाओगे, उनकी सर्जरी में कहीं सर्टिफिकेट होगा। गुरु वही बन सकता है जिन्होंने प्रस्थान त्रय का अध्ययन किया हो, स्मार्त, दर्शन और उपासना। स्मार्त के लिए आता है उपनिषद, दर्शन के लिए होता है ब्रह्मसूत्र और उपासना के लिए होते श्रीमद् भगवद गीता। तो ये तीनों जिसने स्टडी किया हो गुरु के गाइडेंस के नीचे, अपने अपने घर में बैठे पुस्तक को खोलकर नहीं, गुरु की सेवा करते जो किया है, He is qualified और she is qualified to be a guru. ये क्वालिफाई, और मैं तो ये कहता भी हूँ, आप कोई भी सज्जन को गुरु बनाए उनसे पहले ये पूछना आपका अधिकार है कि आप बिल्कुल क्यों नहीं।
पूछ सकते हैं? ओके।
आपकी डॉक्टर तो सिर्फ आपकी बॉडी के साथ थागड़ थिगड़ कर रहा है और ये गुरु तो आपकी आत्मा के लिए कर रहा है, तो you have the right, आपका अधिकार है। मुझे भी पूछो कि भाई आपने किया है तो मैं बताऊंगा मेरा सर्टिफिकेट ये है, बराबर ना।
<laughs>
हाँ, तो ये बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
आपने कहा ना कि भाई आज तो बहुत सारे गुरु हैं, आप किसी से दीक्षा लो, इनसे पहले पूछना कि महाराज आपने ये तीन का अध्ययन किया, क्योंकि इसके बगैर भ्रांति को कैसे दूर कर पाएगा भला वो। नहीं तो वो जेब में से अपना जो मन चाहे वो अर्थ दे देगा, जो बहुत सारे आजकल बाबाओं दे रहे हैं ये टेलीविजन में। Not qualified, I am sorry.
हम्म। कार्यक्रम के अंत तो आ गए है, बातों बातों में पता नहीं कब मतलब अब 20-25 मिनट समाप्त हो गए। जैसे हमने कहा कि सरोवर के सामने खड़े हैं, जिंदगी भर प्यासे हैं, बस 30 मिनट मिले हैं, कितना हम पानी पिए।
नारायण नारायण जय प्रभु।
अंत में आपने पूरी दुनिया देखी है, पले भरे लंदन में, भारत में, अन्य देशों में गए हैं, तो क्या पूरी दुनिया सनातन धर्म को किस नजरिए से देख रहे हैं?
देखो, सनातन धर्म को समझना, सनातन धर्म भी अवलंबित है उसके लिए भी कठिन है। इसका कारण यह है कि इसकी विविधता, विशिष्टता और वैचित्रता, ये तीन विकार जो है वी, इसको जब तक समझ में नहीं आएगा तब उनको भी समझ नहीं है कि ये क्या चीज़ है। लेकिन एक बात बराबर है, जो हम परदेशों में जाते हैं और वहाँ जो लोग देखते हैं उन लोगों को हमारे जो, अ, जितने पर्व होते हैं, जिसको वो फेस्टिवल कहते हैं, उसको देखकर काफ़ी इनको अट्रैक्शन होती है। जैसे होली होती है, दिवाली हम मनाते हैं, नवरात्रि में अनेक अनेक वो जो नए नए कपड़े पहनते हैं, तो ये देखकर इनको अट्रैक्शन, क्योंकि और लोगों में इस प्रकार की व्यवस्था नहीं है, ठीक है। हाँ, फिर उनको ऐसे लगे कि इसमें से मेरे आत्मा का कल्याण हो सकता है, तो कई लोग इसमें दीक्षित भी हो जाते हैं। बाकी मैं थोड़ा कट्टरवादी हूँ। सनातन वैदिक धर्म हिंदू बन कोई नहीं सकता, हिंदू जन्म लेता है। दुर्लभ है भारते जन्म, दुर्लभ है इस परिवार में जन्म लेना, और दुर्भाग्य है उनका जो इसको छोड़कर कोई अन्यत्र भटक गया हो। हम तो कहे कि घर वापसी, तुम वापस आ जाओ, प्रोक्शन कर कर गायत्री मंत्र आपको दे देंगे, फिर से आपको नामकरण संस्कार हो जाएगा। अभी भी मौका है, देरी नहीं हुई है। दुर्लभ है भारत है जन्म, दुर्लभ है इस परिवार में जन्म लेना, और यहाँ आने के बाद तुम कोई व्यवस्था के खातिर या कोई चीज़ की ज़रूरत है इसके खातिर तुम अन्यत्र चले गए, वो अब बात अलग है। लेकिन जब सत्य और ब्रह्म की पा-, प्राप्ति करनी हो तो आपको वेद के पास तो आना ही पड़ेगा।
वेद के बगैर उपलब्धि संभव नहीं है।
रोड के पास आना ही पड़ेगा।
आपको आना
कार्यक्रम के अंत तक तो आ गई है, लेकिन जाने से पहले आप कई बार मॉरिशस आए हैं, मॉरिशस की कौन सी बात आपको ज़्यादा अच्छी लगी?
मॉरिशस के लोगों में एक चीज़ है और वो है अटूट श्रद्धा, और वो श्रद्धा जो है ना हिमालय जैसी, कोई इसको हिला नहीं सकते। मैं जब देखता हूँ पंडालों में ये लोग तो शांत चित्त से बैठकर डिसिप्लिन से ये लोग सुनते हैं। कितनी बात समझ में आती वो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन ये चीज़ इनमें है और ये लोग करते भी हैं, इसीलिए इनके सामने बैठकर कुछ आध्यात्मिक चर्चा करने का मुझे भी आनंद आता है। इन लोगों में ये चीज़ ज़रूर है। हाँ, और उन्होंने भारत की संस्कृति अभी तक छोड़ी नहीं है। जैसे मैं माताओं को देखता हूँ, साड़ी पहनती हैं, मांग में सिंदूर होता है और मंगलसूत्र पहना है, माथे पर बिंदी है, भाई लोग चंदन लगाते हैं। भारत में तो ये सब छोड़ने लगे भाई। तो मैं तो बहुत प्रसन्न हूँ इस देश से। यहाँ के लोग जो हैं, कम से कम उन्होंने सनातन धर्म को उसने अखंड रखा। ये दीप यहाँ प्रज्वलित है। बहुत प्रसन्न है हम इनसे।
और आ, आपने एक बार अपनी कथा में कही थी और आ, हमको मौका मिला था इंटरनेशनल रामायण कॉन्फ्रेंस में जाने का और वहाँ पे हमारी हनुमान चौतरा के बारे में बात करने का। पूरी दुनिया में अगर आप घूमेंगे तो यहाँ पे मॉरिशस में हर एक हिंदू के घर में हनुमान जी विराजमान है।
जी।
इसको देखकर आपकी प्रसन्नता के बारे में बताइए।
देखो, हनुमान जी कलयुग में प्रत्यक्ष देव है, ये बात समझ लीजिए, और उसको प्रसन्न करना भी इतना आसान है। आपके पुरखों जब भारत को छोड़कर यहाँ आए तो इन लोगों के हाथ में रामायण थी और ये रामायण को लेकर आए थे और खेत में काम करते, पसीना और जिस तरह से उसकी ज़िंदगी थी, तो हनुमान जी के ऊपर उनकी श्रद्धा थी। तो इन लोगों ने क्या किया कि आंगन में पहले हनुमान जी, रामायण में साफ बताया है कि देव का मंदिर घर से अलग होना चाहिए, इसीलिए आप लोगों ने ये निभाया है। हनुमान जी को घर के अंदर नहीं बिठाया, बाहर बिठाया है। घर के अंदर राजस और तामस, ये तीन प्रकार का गुण होता है, और देव जो है सात्विक है, इसीलिए हरि मंदिर तहाँ भिन्न बनावा। ये रामायण के हिसाब से आप लोगों ने किया, वो देखकर मैं खूब प्रसन्न हूँ कि नहीं, इन लोगों ने सचमुच में जो शास्त्र में लिखा है वैसे ही किया है। भारत में आपको ये नहीं मिलेगा, बहुत कड़वी सच है ये, बाकी यहाँ है, मैं खूब राजी ये देखकर।
गुरुजी समय समाप्त हो रहा है, लेकिन जाने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन क्या करें, समय सीमा के कारण उसका पालन करना चाहिए।
नारायण नारायण।
कार्यक्रम के अंत तक तो आ गए हैं, लेकिन दो शब्द हमारे नौजवान जो हमें देख रहे हैं, खासतौर पे नौजवानों को क्या कहना चाहिए?
देखो, नौजवानों के लिए तो हम ये कहें कि जब तक आपकी छात्र अवस्था है तब तक आपका ना किताब में होना चाहिए। ये डिस्ट्रैक्शन एक तो आजकल ये सोशल मीडिया का है, कृपया इस में ना आए।
दूसरी बात यह है कि संगति का ख्याल रखना, जैसे संगति वैसो संस्कार, जैसो संस्कार वैसो स्वभाव आपका हो जाए। सर्वप्रथम आपकी माता और पिता जो है वो देव बराबर हैं, उनकी आज्ञा का पालन करोगे तो कहीं भी वो आपको भटकने नहीं देगा। याद रखियो, 24 घंटे में परिवार के साथ भोजन एक बार करना नहीं भूलिए, अकेले अकेले भोजन मत करना। जो अन्न अलग हो गया तो आपका मन भी अलग हो जाएगा। और दूसरा, हो सके तो 2 मिनट परिवार के साथ भजन भी करना, यानी भोजन और भजन, इतना करोगे तो ज़िंदगी में आप भटकोगे नहीं। सदगुरु आपके जीवन में ज़रूर आएगा, वो आपका कल्याण करेगा। मेरा आशीर्वाद है,
गुरुजी इन सब बातों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
कल्याण हो। नारायण।